गुड इवनिंग, नमस्कार, सभी लोगों का स्वागत है। जल्दी जल्दी से ज्वाइन हो जाएंगे आज की इस क्लास में। और सबसे पहले आप सभी लोगों को हैप्पी धनतेरस। ये त्योहार बहुत ही खुशी और उल्लास के साथ मनाएं। साथ ही साथ आज के जो क्वेश्चंस हैं बहुत ही कमाल के होने वाले हैं। जैसा कि मैंने कल की क्लास में आपको बताया था कि high court से रिलेटेड जो एमसीक्यूज हैं इंपॉर्टेंट, वो मैं आप लोगों के लिए लेकर के आई हूँ। ठीक है, तो आज के सारे जो एमसीक्यूज है वो हम डील करेंगे। तो एक बार जल्दी जल्दी से आ जाएंगे सभी लोग, एक बार ज्वाइन हो जाएं और उसके बाद में आज की जो क्लास है हम स्टार्ट करने वाले हैं। बहुत ही शानदार क्लास आज होने वाली है और एमसीक्यूज जो इम्पोर्टेंट आपको दिए जाएंगे एग्जाम के पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाले हैं, वो सभी क्या है, वो सभी आज हम डील करने वाले हैं। Krishan Saini, hello and good evening, happy Dhanteras to everyone. जल्दी जल्दी से एक बार ज्वाइन हो जाओ। जैसे ही आप सब लोग आ जाते हैं हम आज का ये जो सेशन है वो जल्दी से शुरू करते हैं और फटाफट रैपिड फायर की तरह ये सारे क्वेश्चंस हम सॉल्व करेंगे। और उसी के साथ में जो पूरा high court का एक कंसेप्ट है, पूरे मेन जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो सारे क्या हो जाएंगे, क्लियर हो जाएंगे। दयानिधि, कामिनी जी, सोनाली, जीनत, सभी लोगों को good evening and happy Dhanteras. चलिए आप सभी लोग शुरू हो गए आना, तो हम अपने जो क्वेश्चंस हैं उसकी तरफ बढ़ते हैं। ठीक है, जैसे कि आप देख रहे हैं ये पार्ट टू है हाई कोर्ट्स का जो मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए। और बढ़ते हैं आगे की तरफ। जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पे टॉप 25 प्लस क्वेश्चंस हम लोग डील करने वाले हैं और आप ही लोगों को सारे सॉल्व करने हैं। और कल की ही क्लास की तरह आज सारे अपने अपने मार्क्स भी बताएंगे कि कितने आए और कितने में से कितने आए। ठीक है, क्वेश्चंस पूरे काउंट कर लीजिएगा और अपने मार्क्स ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा कि जैसे कल मोस्टली सारे स्टूडेंट्स के 90 प्लस आ रहे थे, मतलब समझ रहे 90% की बात कर रही हूँ। 10 क्वेश्चंस थे, 10 में से आप लोगों ने 7, 8, 9 ये स्कोर और 10 भी इनफैक्ट वो सारे स्कोर एकदम क्लियर किए हैं। बड़ा मजा आया था कल की क्लास में। और ऐसा ही जो धमाका होने वाला है धनतेरस पे आज की इस क्लास में, वो भी हम देखेंगे आप ही लोगों के थ्रू। ठीक है, very good evening Shahina ji, Raju Ram, Dayanidhi good evening, Mohammad Faizal and सभी लोगों को हैप्पी दिवाली, यस एडवांस में। तो देखिए कल एक क्लास और होने वाली है, इसी के बाद में डायरेक्ट क्लास कब होगी, आफ्टर दिवाली। तो आपको बहुत सारी शुभकामनाएं दिवाली की। शुरू करें हमारा आज का पहला question. Monica very good evening, जल्दी जल्दी सभी लोग आ जाएंगे। चलिए पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने बहुत ही सिंपल और बहुत ही अच्छा। इस तरीके के जो क्वेश्चंस होते हैं ना वो कभी-कभी क्या हो जाते हैं, कंफ्यूजिंग हो जाते हैं। जो इजी क्वेश्चंस होते हैं ना, हमेशा याद रखिएगा एग्जामिनर आपको पूरी तरह कंफ्यूज करने की कोशिश करेगा, लेकिन हम लोगों को क्या कंफ्यूज नहीं होना है, बिल्कुल क्लियर रहना है। तो क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है कि which of the following states does not have a high court. ये आपको स्टेट्स दे रखे हैं, इन स्टेट्स में से आपको बताना है कि किसका खुद का high court नहीं है। चार ऑप्शंस आपके सामने हैं, बड़ा अच्छे से देख लो कौन-कौन से ऑप्शंस हैं।
मणिपुर है, नागालैंड है, मेघालय है और त्रिपुरा है। चार ऑप्शंस आपके सामने यहाँ पे चल रहे हैं। अब आप लोगों को बताना है कि ऑप्शन कौन सा है, करेक्ट आंसर क्या होगा, मणिपुर होगा, नागालैंड होगा, मेघालय होगा या त्रिपुरा होगा। तो आप लोग जल्दी से इसका जवाब दीजिए मुझे और बताइए कि क्या सही जवाब रहने वाला है। इन स्टेट्स में से कौन सा एक ऐसा स्टेट है जिसका खुद का high court नहीं है? तो कौन बताएगा यहाँ पे करेक्ट आंसर बताएंगे? मणिपुर, नागालैंड, मेघालय, त्रिपुरा। मणिपुर, नागालैंड, मेघालय, त्रिपुरा। क्या लगता है आप लोगों को? आहा, बड़ा सोच विचार के जवाब आ रहे हैं। जीनत जी बोल रहे हैं बी। अच्छा, बी के अभी मेरे पास एक वोटिंग आई है एक तरह से अगर मैं कहूँ तो। आप लोगों को क्या लगता है? हाय कोयल, गुड इवनिंग, जल्दी जल्दी से ज्वाइन कर लो। देखो ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, अपने अपने स्कोर जो है नोट करते जाना, ठीक है, और बिल्कुल जेन्युइनली बताएंगे कि कितने मार्क्स आप लोगों के आए हैं। मेरे पास मेघालय के लिए भी आया है, okay Gunjan Kumar very good evening. तो आ, मेघालय आया है, एक नागालैंड आया है। अब आप लोगों को क्या लगता है? सी आ रहे हैं, मेघालय आ रहे हैं और फर्स्ट भी बोला जा रहा है मणिपुर। हो गई ना कंफ्यूजन यहाँ पे, <laughs> हो गई ना, क्योंकि इन सिस्टर्स को देख के ना बहुत कंफ्यूजन होती है, सारी एक जैसी लगती है, हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि आंसर होगा तो होगा क्या। बट आप याद रखिएगा करेक्ट आंसर जो यहाँ पे होगा वो होगा, बात किसकी हो रही है कि किसी इन स्टेट्स में से किसका खुद का high court नहीं है। तो देखते हैं किसने सही जवाब दिया, अपने अपने मार्क्स ले जाना, ठीक है, लिख लेना, नोट कर लेना। तो the correct answer is Nagaland. कौन सा आंसर है? नागालैंड। नागालैंड अगर आपको याद हो, कल की क्लास में जब मैंने गुवाहाटी का पढ़ाया था high court, उसके कितने बताए थे मैंने? चार स्टेट्स बताए थे, ठीक है। उसमें से एक नागालैंड है, उसमें से एक नागालैंड है जिसका क्या है, खुद का नहीं है, कोई भी उस स्टेट के अंदर नहीं है। वो कहां पर है? गुवाहाटी high court के अंडर में आता है नागालैंड, याद रखेगा। जिसका भी रॉन्ग आंसर हुआ है वो करेक्ट कर ले अपने आप को और उसमें कॉमेंट में लिख दे। तो मणिपुर, मेघालय एंड त्रिपुरा, इनके पर्सनल मतलब खुद के high court है स्टेट के अंदर। ओके, हेलो सतीश जी, आपका भी स्वागत है, जल्दी जल्दी से आ जाइए, और भी जो रह गए एक दो लोग उनको भी बुला लीजिए। तो ये फर्स्ट क्वेश्चन बिल्कुल क्लियर हो गया आपके, जिसका खुद का high court नहीं है वो कौन सा है? वो है नागालैंड। ओके, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसी तरह के सवाल आएंगे आपके, तो कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। जिसने भी, मैंने क्या बोला, जिसने भी गलत लिख दिया है कोई बात नहीं, आपने गलत लिखा उसको दोबारा से कमेंट में सही कर दीजिए, ठीक है, और आपको भी वो याद हो जाएगा। बहुत अच्छे गुंजन, दिव्या, कामिनी, मोनिका, सभी लोगों ने बहुत अच्छा जवाब दिया नागालैंड, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
बहुत ही शानदार सा एक क्वेश्चन आपके बीच में कि मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई, है ना? When was the Madhya Pradesh high court established, ये आपको बताना है। Sadiq ji hello and good evening, Ladli ji good evening. चलिए बताइए इसका आंसर बताएंगे। दीप्ति हेलो, चलिए बताएंगे क्या आंसर होगा इसका। मध्य प्रदेश high court की यहाँ पे बात हो रही है, मध्य प्रदेश high court कब इस्टेब्लिश हुआ, उसकी स्थापना कब हुई? Yes Meher Singh very good evening. आपने एक क्वेश्चन मिस किया है बट कोई बात नहीं, आप यहाँ से कंटिन्यू कर सकती हैं और जल्दी जल्दी से इसका आंसर बताइए और अपने मार्क्स नोट डाउन करते जाइएगा सभी लोग, ठीक है। Let's see किसके अच्छे मार्क्स आते हैं ज़्यादा। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, 1946, 66, 56 या 36। बात यहाँ पे किसकी हो रही है? मध्य प्रदेश, जिसको क्या बोला जाता है? भारत का दिल, heart, heart of India, right. तो इसका बताओ मुझे, कौन बताएगा? जल्दी जल्दी से जवाब देंगे, सही ईयर मुझे बताएंगे, आप ही लोग बताएंगे। 1966, अच्छा 1966 के लिए तीन लोगों ने बोला है। ओके, मोनिका ने बोला है, मोहम्मद जी, फैजल ने बोला है, गुंजन ने भी बोला है। बी के साथ तो काफी लोग जा रहे हैं। मध्य प्रदेश की यहाँ पे बात हो रही है, जरा बहुत ही अच्छे से और गौर से देखिएगा मैं कौन से स्टेट की बात कर रही हूँ। गुड इवनिंग आदित्य। तो जल्दी से बताएंगे क्या वो 46 है, 66 है, 56 है या 36 है? किसकी बात हो रही है? मध्य प्रदेश। ओके, बताइए बताइए जल्दी बताइए। काफी लोग पता है बहुत कंफ्यूजिंग है, आप लोग जवाब तो दे रहे हैं बट ये जवाब सही नहीं है। B is not the correct answer. और अगर मैं बात करूं बी किसके, ये भी बताऊंगी कि 1966 के अंदर कौन सा स्टेट था, किस स्टेट का high court, उम, इस्टेब्लिश हुआ है। तो B is not the right answer. यहाँ पे पता है एग्जामिनर यही तो करते हैं, आगे वाले नंबर्स भी सेम दे देंगे, लास्ट वाले भी सेम दे देंगे कि हम अगर कोई ट्रिक से भी याद करें ना तो हम लोग ही कंफ्यूज हो जाए। तो इसके लिए मैं, मैं बताऊंगी कि कैसे याद रख सकते हो आप लोग। तो चलो एक आंसर ये हो गया आपका गलत, 66 तो नहीं होगा, 1966 is not the correct answer. तो अभी अभी सब लोग बी, बी से जंप करके सी पे आए, सी भी नहीं होगा, ये लीजिए। अब मुझे बताइए क्या वो ए है या डी है, कौन बताएगा? देख लीजिए, मतलब आपके मार्क्स बढ़ाने के लिए मैंने आपको हिंट भी दे दी, मतलब ऐसा समझो 50-50 लाइफलाइन दे दी इस क्वेश्चन के लिए। याद रखना मध्य प्रदेश की बात हो रही है, मध्य प्रदेश, और मध्य प्रदेश को बार-बार रिपीट करो और करेक्ट आंसर को यहाँ पे मार्क करो आप लोग। और वो अभी तक किसी का नहीं आया है, अब आया है। <laughs> कामिनी, सोनी, सरवर, दीप्ति, आदित्य, बहुत बढ़िया। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? 1936, 1936, ठीक है, 1936।
मैंने जो कल की क्लास आपको पढ़ाई थी तो वो कैसे पढ़ाई थी आपने देखा था? 1800s वाले सारे high court अलग कर दिए थे, ठीक है। उसके बाद में 19 वाले सारे अलग कर दिए थे। मैंने आपसे कहा था कि जब भी सोने जाएं उनको बहुत अच्छे से पढ़ लें, ठीक है। अगर आप स्टार्टिंग में इतना भी याद रख लोगे ना कि 19 में कौन कौन से high court है, तो लास्ट के सिर्फ ये जो दिख रहे हैं आपको ये याद करने की जरूरत होगी, ठीक है। तो इस तरह से हम कर सकते हैं। तो ये हो जाएगा नाइनटीन थर्टी सिक्स के अंदर एमपी का हो जाएगा। उसी के बाद अगर बात करें कि which high court has the largest jurisdiction, अच्छा किस उच्च न्यायालय का अधिकार क्षेत्र सबसे अधिक है, ये तो बहुत ही इजीली आप लोग बता देंगे। हाँ बिल्कुल सही जवाब आप लोगों ने दिया, 1936 बोल रहे हैं, बिल्कुल सही जवाब है। तो इसका बताएंगे आप, आपको क्या लगता है Karnataka high court, Bombay high court, Guwahati high court या सिक्किम high court? इसका जवाब कौन बताएगा? ये पूछ रहा है कि किस उच्च न्यायालय का अधिकार क्षेत्र सबसे अधिक है। अधिकार क्षेत्र जो है, ज्यूरिसडिक्शन जो है सबसे ज्यादा है, कर्नाटक का है, बॉम्बे का है, गुवाहाटी का है या सिक्किम का है? कौन बताएगा? सी के लिए आया है अभी मेरे पास पहला जवाब दिव्या सोनी जी का, ओके। और क्या लगता है किसको कौन सा आंसर सही लगता है बताएंगे। बी के साथ भी लोग जा रहे हैं, बॉम्बे high court के साथ भी जा रहे हैं, अच्छा ओके। और, और आंसर क्या आप करना चाहेंगे यहाँ पे? सही जवाब आप क्या लगता है आपको कौन सा राइट आंसर होगा? बी और सी में काफ़ी ज़्यादा लोगों को कंफ्यूजन है, ओके। दीप्ति जी कह रहे हैं कर्नाटक होगा। एक बार फिर से अच्छे से क्वेश्चन रीड करेंगे और माइंड में ये आंसर बिल्कुल सेट हो जाना चाहिए कि दोबारा कभी भी पूछा जाए तो आपका बिल्कुल सही जवाब हो। यहाँ पूछा जा रहा है which high court has the largest jurisdiction, तो यहाँ पे मैं अगर आपको राइट आंसर बताऊं तो your right answer is C, Guwahati. Guwahati high court का सबसे ज्यादा क्षेत्र अधिकार है, ठीक है। तो आप याद कर लेंगे और ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है एग्जाम्स में आपके ये क्वेश्चन आ चुका है। जिसका भी थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो रहा था, ऐसा भी होता है ना दो ऑप्शन में कंफ्यूज हो जाते, तो एकदम इसको क्लियर कर लो कौन सा हो जाएगा राइट आंसर, गुवाहाटी हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं फोर्थ क्वेश्चन की तरफ। Who was the first justice of Karnataka high court? Karnataka उच्च न्यायालय के चीफ जस्टिस की बात हो रही है यहाँ पर, और फर्स्ट वो भी कौन से फर्स्ट चीफ जस्टिस, चार नाम आपके सामने हैं, ठीक है। एक नाम बड़ा ही शानदार है, आर वेंकटरमैया, मैया <laughs> बड़ा अजीब सा नाम है बट अच्छा है। एस पी भारूचा है, एस मोहन जी है, एच होम्बे। तो इनमें से क्या लगता है आपको? कर्नाटक की बात हो रही है, उसके कौन पहले पहले चीफ जस्टिस की यहाँ पे बात की जा रही है, पहले जस्टिस की बात की जा रही है, तो ए होगा, बी होगा, सी होगा या डी होगा? गुवाहाटी वाला तो बिल्कुल अच्छे लोगों ने, मतलब क्या बोलते हैं, अगर मैं कहूँ कि 80% लोगों ने सही जवाब दिया गुवाहाटी वाले क्वेश्चन का, सेकंड जो थर्ड क्वेश्चन था। लेकिन इसका आप क्या देना चाहेंगे? फोर्थ जो क्वेश्चन आपके सामने है इसका आप राइट आंसर क्या मानते हैं और क्या देना चाहते हैं बताइए। कहीं पे कभी आपने पढ़ा होगा, और एक ना एक ऐसी सीरीज लेके आएंगे जिसमें सुप्रीम कोर्ट और high court के जो भी फर्स्ट हर एक स्टेट के, मतलब मान लो जैसे high court के फर्स्ट हर एक स्टेट की बात करें, फर्स्ट जस्टिस कौन रहे, इस तरीके के हम याद कर लेंगे ना तो माइंड में मतलब इस तरीके के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं, अगर पूछे जाएंगे तो। ए के साथ आ, काफी लोग जा रहे हैं और बिल्कुल सही जवाब है आपका, A is the right answer, ठीक है। तो इसको आप राइट कर लीजिए। फिर बात करते हैं फिफ्थ की। फिफ्थ क्वेश्चन हमारा क्या कहता है कि मुंबई उच्च न्यायालय में कितनी पीठ है, यानी कि कितनी बेंचेस है। मुंबई high court की बेंचेस की बात हो रही है, वन टू थ्री फोर, कौन बताएगा? मुंबई high court हमने कल पढ़ा था और वहां पे कितनी बेंचेस हैं उसके यहाँ पे बात हो रही है, वन टू थ्री या फोर, कौन बताएगा कितनी बेंचेस हैं मुंबई high court की यहाँ पे बात हो रही है। आ, सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस बने। हाँ जी गुंजन कुमार, बहुत अच्छी जानकारी आपने यहाँ पे शेयर की है। आ, क्या लगता है यहाँ पे थ्री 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 के साथ जा रहे लोग, हिमेश, दीप्ति, थ्री, ओके सी है ना, सी का बोल रहे हैं आप लोग। और कौन जाना चाहेगा सी के साथ? हम्म आदित्य, बिल्कुल सही जवाब। तो कितनी बेंचेस हैं? तीन बेंचेस हैं, ठीक है। कहाँ कहाँ पे है? नागपुर में है एक, तो एक पणजी के अंदर है, ठीक है, नागपुर हो गया, पणजी हो गया, और एक और कौन सा है, एक और बताओ। नागपुर हो गया, पणजी हो गया, एक और है जो गोवा का मतलब कैपिटल है पणजी। कौन तीनों जवाब लिखेंगे, जो तीन बेंचेस हैं तीनों के नाम आप लोग लिख के बताएंगे एक बार। थ्री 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 <laughs> इतने बार थ्री बोल दिया, बिल्कुल कॉन्फिडेंस के साथ में सही जवाब दिया आप लोगों ने। एक बार मुझे बेंचेस के जल्दी से नाम बताएंगे आप लोग। मुंबई की यहाँ पे मैं बात कर रही हूँ, कौन कौन गया है मुंबई घूमने? काफ़ी लोग जा चुके होंगे मुंबई, आप लोगों ने विजिट किया होगा, कितना शानदार शहर है ना। तो बताएंगे मोनिका, कामनी, कनिका, लाडली, गुंजन, सभी लोगों ने बिल्कुल सही जवाब दिया आप लोगों ने इसका। इसके तो सबको मार्क्स मिल जाएंगे हंड्रेड परसेंट। तो एक बार फिर से मुझे बताएंगे आप लोग कौन सा है वो? पहले ही हो गई, मैंने आपको दो बता दिए हैं। एक है नागपुर, कौन सा है? एक है नागपुर, दूसरा है पणजी, और तीसरा है, तीसरा है अभी तक जवाब नहीं आया, औरंगाबाद। कौन सा है? औरंगाबाद। ये तीन बेंचेस है यहाँ पर, याद रखिएगा, ठीक है। हाँ देखिए आ गया दीप्ति, रवि कुमार, बिल्कुल सही जवाब आप लोगों ने दिया, ठीक है। तो ये तीन बेंचेस हो गई मुंबई की, आपको याद रखनी है, ओके। चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ। सिक्स्थ क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, Who was the first justice of Madras High Court? अभी कर्नाटक पूछा था, अभी पूछ लिया मद्रास का। मद्रास high court के फर्स्ट जस्टिस का नाम यहाँ पे पूछा है, और वो कौन है? एम सुंदर है या एस आर दास गुप्ता है या फिर मुत्तु स्वामी अय्यर है या होम्बे गौड़ा है? कौन बताएगा?
बहुत ही अच्छा और बहुत ही इजी क्वेश्चन है। और किसकी बात हो रही है? मद्रास की बात हो रही है, जिसका जो अगर मैं पूछूं स्थापना कब हुई तो उसका भी आप आंसर दे सकते हो। कल ही हमने इतना लंबा चौड़ा डिस्कशन किया था इस पे। तो बताएंगे कि ए होगा, बी होगा, सी होगा या डी होगा। ठीक है, ये एक तरह से आपके लिए टेस्ट ही है, बिल्कुल इसके लिए आप तैयार रहिए। बस ये है कि आपकी प्रैक्टिस सेशन मान सकते हैं आप इसको। और राइट आंसर जो है ए होगा, बी होगा, सी होगा या डी होगा, कौन बताएगा? यहाँ पे बात हो रही है मद्रास high court की, मद्रास high court के पहले जस्टिस। तो आ, काफी सारे लोग फिर से सी के साथ जाते हुए और बिल्कुल सही जवाब आप लोगों ने दिया है। करेक्ट आंसर is सी, जिनका नाम क्या है? टी मुथुस्वामी अय्यर। ठीक है, अय्यर से आप याद रख सकते हो, मद्रासी, मद्रास में ज्यादा लोग इसी तरह के होते हैं ना, तो अय्यर इस तरह का सरनेम होता है, तो इससे आप एक हिंट के तौर पे याद रख सकते हो। चलिए बात करते हैं, सेवेंथ क्वेश्चन कहता है हमारा, in which of the following places is the bench of Chennai high court establish. Chennai की बात हो रही है, चेन्नई high court की बात हो रही है। अब वो कह रहा है चेन्नई high court की जो बेंच है वो कहाँ पे स्थापित हुई है। यहाँ पे चार दे रखे हैं आपको शहर, दिंदीगुल, दिंदीगुल, कोयम्बटूर, ट्रिची या फिर मदुरई। इसको भी आप इजीली बता सकते हो, बहुत इजी क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, तो जल्दी से बताएंगे करेक्ट आंसर क्या होगा। चेन्नई high court की बेंच की यहाँ पे बात की जा रही है, वो कौन से शहर में है वो आपको बताना है, तो जल्दी से बताएंगे। इसका भी जवाब दे दीजिए, जल्दी से दे दीजिए। <laughs> दीप्ति ने बोला है डी, ओके, फिर बी, डी और फिर बी। अच्छा, एक दिव्या है एक दीप्ति है, ओके, डी और बी, डी, डी के साथ ज्यादा लोग जा रहे हैं, गुंजन, हिमेश, ओके, तो D is your correct answer. Chennai की जो बेंच है वो कहाँ है? मदुरई के अंदर। बिल्कुल सही जवाब आप लोगों ने दिया, वेरी नाइस, बहुत अच्छे से आप लोग जवाब दे रहे हैं। गुवाहाटी high court की यहाँ पे अगर बात करें, has no territorial jurisdiction over which state. अब हमने गुवाहाटी थोड़ी देर पहले पढ़ा था मैंने, जिसमें बताया था ना कि आ, कौन सा स्टेट है जिसका खुद का high court नहीं है, और हमने बोला था नागालैंड। तो एक बात तो यहाँ पे क्लियर हो गई है कि वो एक नागालैंड है गुवाहाटी की एक बेंच जिसमें इसका अधिकार है। अब इसमें से जो चार आपको स्टेट्स यहाँ दे रखे हैं, असम दे रखा है, अरुणाचल प्रदेश दे रखा है, मेघालय और मिजोरम दे रखा है, इनमें से कौन सा एक स्टेट है जिसमें गुवाहाटी high court का क्या नहीं है, अधिकार नहीं है, क्षेत्रीय अधिकार नहीं है कोई भी? कौन बताएगा इसमें? ए होगा, बी होगा, सी होगा, मेघालय होगा, मिजोरम होगा या अरुणाचल प्रदेश होगा? आसाम तो है, आसाम तो है, इस पर तो अधिकार, ठीक है। तो कौन बताएगा, अरुणाचल प्रदेश है, मेघालय है या मिजोरम है?
जल्दी से बताएंगे। बी, बी के साथ जा रहे हैं अरुणाचल प्रदेश, ओके। सी भी आया है, रवि कुमार जी बता रहे हैं सी, मतलब वो मेघालय के साथ जाना चाहते हैं, उन्हें मेघालय घूमने जाना है <laughs> और मेहर सिंह को जाना है अरुणाचल प्रदेश। काफ़ी लोग मेघालय के साथ हैं। हम्म, दीप्ति लाडली, आप लोग कहाँ जाना चाहते हैं? अच्छा, आप मिजोरम <laughs> जाना चाहते हैं, ओके। मोनिका मेघालय जाना चाहते हैं, ठीक है। अभी इसमें तो मिसलेनियस आंसर्स मिल गए मुझे, मतलब ए को छोड़ के बी सी डी सारे ही आंसर्स मुझे एक बार मिल गए। मैं आपको एकदम अच्छे से क्लियर कर देती हूँ कि जो गुवाहाटी है ना, गुवाहाटी का याद कर लो, रट लो, चार स्टेट्स हैं जिस पर इसका अधिकार है। पहला मैं बता चुकी हूँ नागालैंड है, ठीक है। दूसरा अपने को पता ही है कौन सा है, वो आसाम है, ठीक है, आसाम है। उसी के बाद में अगर मैं थर्ड की बात करूं तो थर्ड कौन सा हो जाएगा, थर्ड कौन सा हो जाएगा, अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा, एपी, ठीक है। अब बात आती है क्या मेघालय या मिजोरम, इनमें से कौन सा है जिस पर अधिकार नहीं है और जिस पे अधिकार है। फोर्थ वो स्टेट कौन सा है मुझे बता दो आप लोग, जल्दी से बता देंगे। ये लो, ये तो पूरा ही रफ हो गया। ये आपका आसाम हो गया, नागालैंड हो गया, अरुणाचल प्रदेश हो गया। सी और डी बचा है। अब सी और डी में से मैं किसको लॉक करूं आप बताइए, जल्दी से बता दीजिए। सी भी बोल रहे हैं, डी भी बोल रहे हैं, मतलब ऐसा बोलो एकदम जोश के साथ, कॉन्फिडेंस के साथ कि यही होगा, तब आएगा थोड़ा मजा। हम्म, सी होगा या डी होगा, जल्दी से बताएंगे। मेघालय होगा या मिजोरम होगा, राइट आंसर क्या होगा? सी, सी के साथ जाना चाहते हैं तो मैं बता देती हूँ, नागालैंड, आसाम, अरुणाचल प्रदेश और जो फोर्थ स्टेट है वो है मिजोरम। कौन सा है? मिजोरम। लेकिन मेघालय जो है उस पर गुवाहाटी high court का कोई अधिकार नहीं है। तो जिसने सी जवाब दिया है वो बिल्कुल सही जा रहे हैं, ठीक है। उसी तरह चलते रहिए, बढ़ते रहिए। तो मेघालय घूम के आना है आप, जिसने भी सी आंसर दिया है सब लोग मेघालय निकल जाना एग्जाम्स के बाद में, हॉलीडेज जब होंगे आपके। तो ये हो गया आपका एट्थ क्वेश्चन बिल्कुल क्लियर, ठीक है। जिनको थोड़ी बहुत कंफ्यूजन है वो और क्लियर करो, वो कौन सा हो जाएगा, मेघालय, मेघालय, ठीक है। चलो, Who does not participate in the appointment of the High Court judge? अच्छे से क्वेश्चन एक बार रीड करो आप लोग। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति में कौन सा भाग नहीं लेता है, ठीक है। जब नियुक्ति होती है, अपॉइंटमेंट की जाती है, ठीक है, कोई भी high court के जज की, तो इनमें से कौन है जो क्या नहीं करता है, भाग नहीं लेता है। तो एक तो आपका सीएम हो गया कि उस स्टेट का सीएम, दूसरा आपको आंसर दिया गया है chief justice of high court of the respective state, ठीक है, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया या गवर्नर ऑफ द स्टेट। इसको आप ही जवाब देंगे और मुझे पता है कि बिल्कुल सही जवाब आप देंगे इसका। जल्दी से बताएंगे।
करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ए हो जाएगा। <laughs> बिल्कुल सही जवाब आप लोगों के आ रहे हैं। सीएम जो है वो भाग नहीं लेता है, वो पार्टिसिपेट नहीं करते हैं, ठीक है। कौन कौन इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं? चीफ जस्टिस हो गए, प्रेसिडेंट और गवर्नर। कल ही हमने बात की थी कि नियुक्ति कैसे की जाती है जजेस की, तो वो सारा ये आपके ऑप्शंस हो जाएंगे। और जो यहाँ पर रॉन्ग है, जो भाग नहीं लेते हैं, वो कौन है? चीफ मिनिस्टर हो जाएंगे, ठीक है। तो कभी-कभी क्या होता है कि क्वेश्चंस को अच्छे से पढ़ना, वहां पे अगर लिख दिया ना नहीं या नो ऐसा बीच में डाल देते हैं, हम जल्दबाजी में पढ़ लेते हैं, अच्छा ये क्वेश्चन है, ठीक है, ये तो हमें पता है, बट नहीं, यहाँ पे क्या पूछा गया, डज नॉट पार्टिसिपेट, ठीक है, याद रखना डज नॉट पार्टिसिपेट मतलब सीएम पार्टिसिपेट नहीं करते हैं। नाइन क्वेश्चंस हमारे कंप्लीट हुए। टेंथ क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है कि who can extend the jurisdiction of the high court, उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र का, अधिकार क्षेत्र का विस्तार कौन कर सकता है? चार ऑप्शन है, वो शक्ति जो है वो किसके पास है? क्या गवर्नर के पास है, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास है, या पार्लियामेंट के पास है, या सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के पास है? बात किसकी हो रही है? ज्यूरिसडिक्शन की बात हो रही है, ठीक है। अधिकार जो है, क्षेत्र का अधिकार का विस्तार की बात हो रही है, उसको क्या करना, विस्तार करने की शक्ति जो है इनमें से किसमें है, कौन कर सकता है? तो आप बताएंगे मुझे इसका करेक्ट आंसर जो होगा, ए है, बी है, सी है या डी है? दीप्ति जी डी बोल रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया। अच्छा, आप लोग बताएंगे जल्दी जल्दी से इसका लिख के कि क्या आ, कौन होंगे और करेक्ट आंसर क्या होगा। आ, कुछ तो डी के साथ भी है, नमस्ते रोजी जी, आ, डी, डी के साथ भी है और सी के साथ भी है। कौन लोग सी के साथ ज्यादा जाना चाहेंगे और कौन डी के? देखो क्वेश्चंस को अपने आप पढ़ो, क्वेश्चन को इतना पढ़ो कि वो खुद जवाब दे जाए, वो अपने आप जवाब देगा। जब हमको क्वेश्चन समझ आ जाएगा, हमारे दिमाग में चीजें क्लियर हो जाएंगी, कंफ्यूजन रह, नहीं रहेगी बिल्कुल भी। बात किसकी हो रही है कि जुरिस्डिक्शन जो है उसको एक्सटेंड करने की बात हो रही है, वो कौन कर सकता है यहाँ पे, ये यहाँ पे आपको बताना है। तो काफी जवाब मुझे बिल्कुल सही मिल चुके हैं। देखिए स्कोर आप नोट कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं? टेन क्वेश्चंस आपके हो चुके हैं, लिखते रहिएगा और लास्ट में मैं पूछूंगी आप सभी लोगों से, ठीक है। तो इसका जो सही जवाब है वो हो जाएगा पार्लियामेंट, ठीक है। पार्लियामेंट, जब कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट्स होते हैं तभी तो बात होती है ना विस्तार की, तो वो कौन करते हैं? वो करवाते हैं पार्लियामेंट, ठीक है, याद रखिएगा, रट लीजिएगा बिल्कुल अच्छे से। तो ये शक्ति किसके पास होती है? पार्लियामेंट के पास, ठीक है। चलिए इलेवेंथ क्वेश्चन आपका कहता है how many high courts are there in India. बहुत ही इजी क्वेश्चन, बहुत सारे कंफ्यूजिंग वाले क्वेश्चन के बीच में मैं बहुत अच्छा एक फ्री का मार्क्स लेके आई हूँ आप लोगों के लिए, ठीक है। मुझे थैंक यू बोल देना बाद में, ये आपका बिल्कुल बोनस मार्क्स है, ठीक है, वो वाला क्वेश्चन है। चलो जल्दी से इसका आंसर दे दो, मुझे पता है आप सभी लोग बिल्कुल सही जवाब देने वाले हैं यहाँ पर, ठीक है। ये बोनस मार्क्स है आपको मेरी तरफ से, आ, ऐसा समझ लो दिवाली का गिफ्ट, ठीक है। तो बिल्कुल सही जवाब आप लोगों ने दिया, twenty five, B is the correct answer, okay. चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिएगा, where are the division branches of MP high court situated. अब यहाँ पे एमपी की ये बात करते हैं, अच्छा आया था ये जेएलओ में, बहुत बढ़िया। ये सब में आएंगे, पता है, यही तो मैं कह रही हूँ, जो जीके पोर्शन हो गया, current affairs का पोर्शन हो गया, वो ऑलमोस्ट 90% सेम ही रहता है। 10% जो अलग होता है वो स्टेट का हो जाता है। तो स्टेट पर्टिकुलर एक स्टेट से अगर लोकल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं ना, सिर्फ वो डिफरेंस रहता है, बाकी ऑलमोस्ट सेम ही होते हैं सारे। तो कोई भी एग्जाम के आप प्रिपरेशन कर रहे हैं ना, किसी भी एग्जाम के जिसमें करंट अफेयर जीके पोर्शन पूछा जाता है, तो आप ये सब अच्छे से पढ़ के जाइए, ठीक है। बिल्कुल आप सही जवाब देंगे वहां पे। आपके सामने एक क्वेश्चन है, क्या है, मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के डिवीजन शाखाएं कहाँ स्थित हैं? यहाँ पे भी आपको बताना है कि इसकी जो ब्रांचेज हैं, डिवीजन ब्रांचेज, वो कहाँ पर हैं। बी के साथ लोग जा रहे हैं, इंदौर है, भोपाल है, या तीनों ही हैं, या फिर सिर्फ भोपाल के अंदर है, या फिर इंदौर और ग्वालियर है, बताएंगे आप लोग। Thank you so much Rosie. तो ये इसका सही जवाब आप लोग बताएंगे मुझे कि एमपी की क्या पूछ रहा है ये डिवीजन ब्रांचेस, तो वो कहाँ कहाँ पर है एमपी में, बताएंगे। <laughs> बहुत इसमें भी मिसलेनियस आ रहे हैं मेरे पास, इतने सारे आंसर्स आ रहे हैं। मतलब आपको सब जगह घूमना है ना, एमपी में आपको इंदौर भी जाना है, भोपाल भी जाना है, ग्वालियर भी जाना है, पर ऐसा नहीं होता ना। अभी इसमें जो राइट आंसर होगा मैं सर वहीं पे आपको जाने की इजाज़त दूंगी, तो आप लोग बताएंगे सी और D, C D, C D, okay. A भी आया है मेरे पास जिसमें इंदौर, भोपाल और ग्वालियर तीनों शामिल हैं। तो एक और चांस देती हूँ, चलो फटाफट से बता दो राइट आंसर क्या होगा। हम्म, मार्क्स बढ़ाने हैं ना इस टेस्ट में, प्रैक्टिस सेशन में, तो जल्दी जल्दी से, इतना टाइम वैसे कोई देता नहीं है, बट चलो ठीक है, आप लोगों के लिए चलेगा। इंदौर एंड ग्वालियर, जो सही जवाब आपका यहाँ पर है वो है डी, यानी इंदौर और ग्वालियर में इसकी ब्रांचेस हैं। तो जिसने भी डी कहा है वो बिल्कुल सही है और सही जा रहे हैं, इसी तरह पढ़ते रहो। और जिन्होंने थोड़ा बहुत जिनको कंफ्यूजन है वो अब क्लियर हो गया होगा, तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपका एक सवाल और सही हो गया। क्या है? इंदौर और ग्वालियर है, ठीक है। तो ये बात किसकी हो रही थी? एमपी की बात हो रही थी, तो रट लो बिल्कुल अच्छे से। उसी के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अगर हम बढ़े, क्या है? Delhi high court establish, when was Delhi high court established? जब मैंने आपसे फर्स्ट क्वेश्चन पूछा था उसमें जो जवाब मुझे मिल रहा था ना, जो मैंने कहा था मैं बताऊंगी कि ये कौन से आ, क्या बोलते हैं यूनियन टेरिटरी है, आप अगर पता हो तो उसका खुद का पहली यूनियन टेरिटरी है जिसका खुद का high court है, कौन सी है वो? दिल्ली है, ठीक है, दिल्ली हो गई। अब बात करेंगे आपने जो उसमें जवाब दिया था ना वो इसका सही जवाब होगा। तो अब दिल्ली की आप अगर बात करें तो 1955 दे दी, 77, 88, 66। आप देख रहे हैं एग्जामिनर जो होते हैं ना वो कितना ज्यादा कंफ्यूज करते हैं, नंबर्स भी ऐसे दिए हैं कि अगर हमें राइट आंसर पता भी हो तो इनको दूसरे ऑप्शंस को देख के भूल जाए। तो इसलिए सबसे अच्छी बात क्या होती है, अगर कोई क्वेश्चन आपसे पूछा गया है उसको एमसीक्यूज के तरह मत लो, मतलब ऑप्शंस देख के मत करो, उसको दिमाग में फिट कर लो कि इसका आंसर तो यही है, वो तो नहीं बदलेगा ना। और फिर अगर आपको पता होगा कि इसका आंसर ये है तो आप है ना फटाफट से सिर्फ उसी को ढूंढोगे, अदर ऑप्शंस को देखिए कंफ्यूज कभी नहीं होगे। इसीलिए हमेशा एक सवाल का एक जवाब रट के जाओ, याद कर लो बिल्कुल अच्छे से, ठीक है। चलिए इसी के बाद बात करते हैं, इसका आप लोग जवाब जो दे रहे हैं थ्री भी आ रहा है, डी भी आ रहा है, और डी बिल्कुल सही होता हुआ क्या है, 1966, 1966 Delhi high court, 1966 Delhi high court establish कब हुआ, 1966 के अंदर, ठीक है। इसी के बाद बात करें कि in the Indian judicial system writs are issued by, हम लोग आए दिन सुनते रहते हैं इसमें रिट लगा दी, इसमें रिट लगा दी, तो वो इशू कौन करता है उसकी यहाँ पे बात अगर की जाए, बहुत आसान सा सवाल है, आप लोग कर सकते हैं, इजीली कर सकते हैं। high court सुप्रीम कोर्ट दोनों हैं, दोनों ही रिट जो है जारी कर सकते हैं, या सिर्फ लोअर कोर्ट्स कर सकते हैं, या high court, या फिर सिर्फ सुप्रीम कोर्ट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है ओनली ओनली। एक और चीज इसके बाद मैं आपको बताऊंगी। तो 1966 दिल्ली high court बिल्कुल सही जवाब आप लोगों का है। इसके साथ में बताएंगे, ये भी एक तरह से आपके बोनस मार्क्स हैं, तो जिसको भी लेना है फटाफट लूट लो। इसका आंसर क्या है, सही आंसर बताएंगे, high court है कि सुप्रीम कोर्ट है, जल्दी से इसका आंसर बताएंगे मुझे। मोस्टली जो है आप सभी लोगों के जवाब बिल्कुल सही जा रहे हैं, तो राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, high court और सुप्रीम कोर्ट, ठीक है। बहुत ही अच्छा ये सवाल है, लेकिन कई बार बहुत लोग कंफ्यूज हो भी जाते हैं, तो इसको अच्छे से क्या कर लो, रट लो। और जैसे जीनत जी आप डी कह रहे हैं, डी नहीं होगा, high court और सुप्रीम कोर्ट दोनों ही रिट को क्या कर सकते हैं, जारी कर सकते हैं। अब इसको एकदम क्लियर कर लो क्वेश्चन को, ठीक है। चलिए फिफ्टींथ की तरफ बढ़ते हैं। देखिएगा, on which ground a high court जज can be impeached. Impeached मतलब उच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश हैं, किस आधार पर, महाभियोग आपने सुना होगा, इम्पीच सुना होगा, महाभियोग चलाया जा सकता है उनके खिलाफ। हम्म तो इसका आंसर आप क्या देना चाहेंगे, सभी लोग बताएंगे। प्रोवन मिसकंडक्ट मतलब उन्होंने कुछ, समझ रहे हो, अलग अलग तरह के कोई भी कुछ भी आ, कोई केस आया उसमें उन्होंने इंटेंशनली गलत चीज़ के साथ दे दिया, या फिर कुछ भी गलत मिसकंडक्ट मतलब कुछ भी उनसे गलती हुई, या फिर फिर लोग जो हैं वहाँ के खुश नहीं हैं, उनको हटाना चाह रहे हैं। तो आप लोग इसका जवाब मुझे बता सकते हैं, या फिर राइट जजमेंट या इनकॉम्पिटेंस। सभी लोग सही जवाब के साथ जा रहे हैं, बिल्कुल राइट आंसर आपने दिया है। ये क्या हो जाएगा, प्रोवन मिसकंडक्ट, ठीक है, आर्टिकल 61। हाँ, ये तो आपको ज़्यादा पता होगा, जो लॉ लॉ के स्टूडेंट्स हैं उनको बहुत अच्छी डीप नॉलेज भी होगी इसकी, और ये बहुत प्लस पॉइंट है आप लोगों के लिए, ठीक है। तो ये बिल्कुल एक अच्छा सा सवाल आप लोगों के लिए था।
तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिएगा सिक्सटीन्थ क्वेश्चन आपका क्या कहता है कि आपका कहता है कि in which year Gujarat high court. आप देख रहे हैं क्वेश्चन फ्रेम होने का पैटर्न देखेगा। जब मैं आपके लिए कुछ भी लेकर आती हूँ ना, आप उसमें सिर्फ ये मत देखिएगा कि लिखा क्या है, आप साथ में जो उसकी बैक स्टोरी है ना वो भी ध्यान से सोचिएगा, समझिएगा कि क्वेश्चंस आपको किस तरह के फ्रेम करते हुए मिले जा रहे हैं और इसी तरह के क्वेश्चन जो है आपको डील करने हैं और ऐसे ही क्वेश्चन आपके लिए आएंगे, ठीक है। तो बात करेंगे यहाँ पर कि गुजरात उच्च न्यायालय की यहाँ बात हो रही है, तो 1988 राइट ईयर है या फिर 1980 है या फिर 1970 है या 1960 है। ये high court के जजेस के लिए था जी। high court के ही हम टॉपिक यहाँ पे डील कर रहे हैं। बिल्कुल सही जवाब आप लोग दे रहे हैं। ओके, ए डी ए डी, अच्छा ए और डी में यहाँ पे कंफ्यूजन चल रहा है, क्या बात है। 1988 और 1960 में यहाँ कंफ्यूजन चल रहा है। चलो इन दोनों को हटा देते हैं फिर। आप बताओ ए होगा कि डी होगा राइट आंसर, जल्दी से बताएंगे। 1960, 1960, ओके ओके 1960, हम्म हम्म। तो गुजरात high court आप ऐसे याद कर सकते हो, दिल्ली का 1966 है तो उससे छह साल पहले ही गुजरात high court की स्थापना हुई थी, तो ये हो गया 1960। बिल्कुल सही जवाब आप लोगों का है डी। और हम कितने क्वेश्चंस कर सक कर चुके हैं, 16 कंप्लीट कर चुके हैं। आप लोग अपने अपने स्कोर बोर्ड को है क्या कर लो, अपडेट कर लो। आगे देखते हैं सेवनटीन्थ क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम, ठीक है। हाँ 1960 राइट आंसर होगा दीप्ति जी, 1960 गुजरात high court, ठीक है। चलिए, who was the first chief justice of West Bengal high court? पहले चीफ जस्टिस की बात हो रही है, कहाँ की? बंगाल high court, वेस्ट बंगाल की। वेस्ट बंगाल में कौन सा है? कोलकाता, कैलकाटा, जिसका सबसे पहले, जिसको हमने क्या कहा था, ओल्डेस्ट, ओल्डेस्ट high court. तो यहाँ पे आप बताएंगे कि चार नाम आप देख सकते हैं, सुंदरलाल, भूपेंद्र, एन वी अंजारिया या सर बार्नेस पीकॉक, पीकॉक मोर। बताओ क्या बात है। रोजी, my name is Shivani Dubey और आप <laughs> फर्स्ट स्लाइड पे ही मेरा नाम लिखा होता है इतना बड़ा बड़ा, बट कोई ना, it's okay. चलिए ए और डी यहाँ पर आ चुके हैं मेरे पास। ओके, डी परहैप्स, ओके रोहुल, तो what do you think, क्या राइट आंसर होगा यहाँ पे? डी और बी के साथ जा रहे हैं। हम्म, कैलकाटा, उसके बाद सेम ईयर में है ना, 1862 के अंदर मद्रास और बॉम्बे high court वो भी उसी वक्त एस्टेब्लिश हुए थे, लेकिन सबसे पुराना कौन सा है? कैलकाटा है, ठीक है। तो ए के साथ भी लोग जा रहे हैं, सुंदरलाल, त्रिकामलाल देसाई। <laughs> नाम बड़े अच्छे होते थे ना पुराने जमाने में, बड़े भारी भरकम बड़े बड़े नाम होते थे, अच्छे हैं। चलिए इसका सही जवाब मैं बता देती हूँ आपको, जिसका सही हो वो अपने मार्क्स प्लस कर लेना, जिनका सही नहीं हो वो आगे के लिए प्रिपेयर हो जाइएगा कि पश्चिम बंगाल उच्च न्यायालय के भारत के पहले न्यायाधीश कौन थे? वो थे सर बार्नेस पीकॉक। पीकॉक से आप याद कर लो, ठीक है, पहले चीफ जस्टिस रहे हैं ये, ठीक है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। The high court जजेस गेट्स द पेंशन फ्रॉम, जो high court के जजेस होते हैं उनको पेंशन किससे मिलती है? यहाँ पे आपके पास चार ऑप्शंस दिए गए हैं, कौन कौन से हो गए? Contingency fund, none of these पहले ही आ गया ऑप्शन में, इंडियाज एक्यूमुलेटेड फंड या consolidated fund of India. Consolidated fund of India, हाँ उसको पिकॉक को मोर से आप याद कर सकते हो, बहुत अच्छी ट्रिक है कि फर्स्ट चीफ जस्टिस की अगर बात की जाए वेस्ट बंगाल high court के, हम्म सब लोग डी के साथ जा रहे हैं, क्या बात है, यही तो हमें चाहिए था, सबकी एक जैसी यूनिटी। बिल्कुल सही जवाब आप लोगों ने दिया, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया, ठीक है। ये कौन, ये क्या है, पेंशन देते हैं किसको? high court के जो जजेस होते हैं उनको, ठीक है। हाँ संचित निधि, बहुत बढ़िया, ठीक है। 18 क्वेश्चंस हम कवर कर चुके हैं। आई होप, मैं बहुत एक्साइटेड हूँ आप लोगों के स्कोर जानने के लिए, बड़ा मजा आ रहा है सीरियसली, आप सभी लोग बहुत अच्छे जवाब दे रहे हैं। 19 की तरफ बढ़ते हैं कि who was the first female जज of the high court of India. High court of India के पहली कौन महिला न्यायाधीश कौन है? Justice Rosa Parks, justice Anna Chandy, justice Charlotte Cooper, justice Fatima Beevi. कौन बताएगा यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? ए, बी, सी या डी। नाइनटीन्थ क्वेश्चन की हम बात कर रहे हैं, पहली महिला जज की बात कर रहे हैं, ठीक है। हम आपको बार बार सर बोल रहे हैं, कोई बात नहीं, चलेगा, it's all right sir ma'am, सब कुछ चलेगा, लेकिन बस जवाब सही देते रहना और कुछ नहीं चाहिए मुझे, ठीक है। तो यहाँ पे सब लोग किसके साथ जाना चाहते हैं? डी आंसर मेरे पास आ रहा है। क्या आप फातिमा बीबी के लिए जाना चाहते हैं? फातिमा के लिए जाना चाहते हैं। हम्म, वापस पढ़ेंगे, who was the first female जज। जज की यहाँ पर बात हो रही है, फर्स्ट फीमेल जज, तो क्या लगता है फातिमा बीवी, चार्लोट कूपर, रोजा या एना? कौन बताएगा? सभी लोग ऑलमोस्ट, मतलब ज्यादातर लोग डी के साथ जा रहे हैं। एक जवाब मुझे ए के लिए मिला है। और क्या लगता है आप लोगों को? एक बार फिर से क्वेश्चन अच्छे से पढ़ लीजिए, दिमाग को थोड़ा सा और अच्छे से घुमाइए, क्या सच में ये डी होगा? क्या सच में ये डी होगा?
कौन बताएगा यहाँ पे राइट आंसर? सरवर जी बोल रहे हैं B, okay. Deepti B, okay. C के साथ भी लोग जा रहे हैं, यानी कि मेरे पास में ए को छोड़ के बाकी सब आ चुके हैं, तीनों तीनों आ चुके हैं, तीनों ही है क्या फीमेल, फर्स्ट फीमेल जज, राइट? कौन सा आंसर होगा जल्दी से बताएंगे। मुझे भी यही लग रहा है कि फातिमा सुप्रीम कोर्ट की लग रही है। हाँ, तो आपको high court के पूछा जा रहा है, high court की पहली फीमेल जज के बारे में पूछा जा रहा है, तो कौन बताएगा? अच्छे से अच्छे से सोच के ध्यान से बताइए मुझे। ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा। डी के साथ भी जा रहे हैं, बी के साथ भी और ए के साथ भी जा रहे हैं। ठीक है, कोई बात नहीं, मैं आपको इसका सही जवाब बताती हूँ, उसको आप याद कर लो। high court की पहली पहली महिला जज की यहाँ पे बात हो रही है, तो वो कौन है? वो है अपनी जस्टिस एना चैंडी। ठीक है, इनको आप अच्छे से रट लो। और ये क्वेश्चंस भी मैं आपको बता दूं, इस तरीके के क्वेश्चन बहुत आते हैं, स्टार मार्क किया है, इसको याद कर लो। B is your correct answer. Justice Anna Chandy जो है वो फर्स्ट फीमेल जज है high court की। ठीक है, भारत में पहली, भारत में पहली की बात हो रही है यहाँ पे। ठीक है, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा बी। और जिसको भी ये मतलब कंफ्यूजन थी ना, तो इसको नोट कर लो। इसको नोट कैसे कर लो, आपके पास नोटबुक है ना, उसमें सबसे पहले लिख लो फर्स्ट फीमेल जज of high court of India और डैश करके इनका नाम लिख लो। अभी लिखो, अभी के अभी। ठीक है, चलिए, एना चैंडी, जस्टिस एना चैंडी। ठीक है, हाँ बी होगा। हिमेश जी, दिव्या जी बिल्कुल सही। चलिए ट्वेंटियथ क्वेश्चन आपका क्या कहता है कि who was the first chief justice of Orissa high court. Orissa high court के पहले चीफ जस्टिस की यहाँ पे बात हो रही है, तो यहाँ पे चार नाम आपको दे रखे हैं, कौन होंगे वो आप बताइए, ए बी सी या D. First chief justice of Orissa, Orissa के पहले चीफ जस्टिस की यहाँ पे बात हो रही है। ठीक है, पहले यहाँ पे बात हो रही है उड़ीसा के चीफ जस्टिस की, और आपको पता है कि इस तरीके के क्वेश्चन कितने सारे आ गए हैं। पहले चीफ जस्टिस यहाँ के पूछ लिया, वहाँ के पूछ लिया, इसका मतलब समझ रहे हो कि आपको क्या क्या किस पे फोकस जाना है सबसे पहले, कि कौन से high court के पहले जो चीफ जस्टिस है वो कौन है। नेम याद होने चाहिए एक तो, इस्टेब्लिश कब हुआ वो याद होने चाहिए, पावर्स के रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आर्टिकल्स के रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, हम्म फर्स्ट फीमेल जज ऑफ high court. ठीक है, पहली high court की पहली विमेन जो रही हैं वो कौन रही हैं, एना चैंडी। अब यहाँ पे बात हो रही है उड़ीसा राज्य की बात हो रही है। उड़ीसा high court में जो पहले चीफ जस्टिस हैं वो कौन है, आपको बताना है। ए है, बी है, सी या डी है। नो आइडिया, कोई बात नहीं, आ, रोते नहीं है, <laughs> आ जाएगा, आइडिया लग जाएगा। हम लोग बोलते ना कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, तो कोशिश करेंगे हम लोग। तो इसका जो सही जवाब होगा, आप उड़ीसा को कैसे याद कर सकते हो, बहुत ही अच्छा और यूनिक नेम है बीरा किशोर रे।
बीरा किशोर रे, बीरा किशोर रे, तीन से बढ़ता है उड़ीसा, ठीक है, बीरा किशोर रे, याद कर लो बिल्कुल। उड़ीसा, उड़ीसा के साथ याद करो, उड़ीसा बोलो फिर बोलो बीरा किशोर रे, कैसे याद नहीं रहता, रहेगा याद, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। ये थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन था क्योंकि बहुत सारे जो 25 हैं, 25 के 25 में फर्स्ट का याद करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, कंफ्यूजन हो जाती है, बट जो इंपॉर्टेंट रहते हैं वही आपसे पूछे जाएंगे, सभी के नहीं पूछे जाते, याद रखना। तो इसको याद कर लो, बीरा किशोर रे को आप लोग याद कर लीजिए। तो ये किसके हो गए चीफ जस्टिस पहले, वो है उड़ीसा के, ठीक है, उड़ीसा के। ये भी अगर आपको नहीं आता, जिसमें आपको डिफिकल्टी आती है ना, उसको नोट कर लो, ठीक है। तो इसको भी आप लोग नोट कर लेंगे। तो ये है बीरा किशोर रे। उसी के बाद बात करते हैं ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन की। ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन जो है, हाँ, रोते रोते हंसना भी सीख जाओगे, पढ़ना भी सीख जाओगे, याद करना भी सीख जाओगे। हम्म, और उड़ीसा का क्या है, बीरा किशोर रे, उसको भी याद कर लो। चलो, which is the smallest high court in India? बड़ा ही शानदार और बहुत ही इजी क्वेश्चन आप लोगों के लिए, बता दो। चलो ये तो सबको पता है, जल्दी से इसको लिख देते हैं। कौन सा हो जाएगा? सिक्किम, कर्नाटक, पटना, कोलकाता। सिक्किम, कर्नाटक, पटना, कोलकाता। सबसे स्मॉलेस्ट पूछा है, स्मॉलेस्ट high court, जल्दी से बताएंगे। सबसे छोटा उच्च न्यायालय सिक्किम होगा, कर्नाटक होगा, पटना होगा कि कोलकाता होगा? जल्दी से आप लोग बताएंगे। सीमा दुबे कह रहे हैं ए, राहुल, रूहुल ए, दिव्या ए, सब लोग सिक्किम में घूमना चाहते हैं, चलो सिक्किम ही चलेंगे फिर। बिल्कुल सही जवाब आप लोगों का, Sikkim is the smallest high court, smallest Sikkim, smallest Sikkim, ठीक है। चलिए इसी के साथ में बड़ा भी बता दो, बिगेस्ट high court, ये सवाल कल की क्लास में भी था, है ना, तो <laughs> बड़ा भी बता दो, छोटा तो बता दिया। बॉम्बे, आंध्र प्रदेश, कैलकाटा या इलाहाबाद। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा? बॉम्बे होगा क्या, या कैलकाटा होगा, या फिर इलाहाबाद हो जाएगा? कौन बताएगा? यस, स्मॉलेस्ट, बिल्कुल स्मॉलेस्ट हो गया सिक्किम, है ना। S for smallest, S for Sikkim. तो यहाँ पे बात किसकी कर रहे हैं? सबसे बड़ा, है ना, सबसे बड़े की यहाँ पे बात हो रही है। डी इलाहाबाद, इलाहाबाद बिल्कुल सही है। तो बिगेस्ट की बात हो रही है तो हो गया इलाहाबाद, ठीक है। चलो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। When was when was Madras high court establish? लो आ गया आपका फेवरेट सवाल, मद्रास के बारे में पूछ लिया गया, मद्रास high court के बारे में यहाँ पे पूछ लिया गया। नहीं कामिनी जी, बिगेस्ट बॉम्बे नहीं है, इलाहाबाद है, ठीक है। इलाहाबाद आप याद रखेंगे, इलाहाबाद high court की यहाँ पे बात हो रही है। तो अ, मद्रास high court का पूछा जा रहा है, इसकी स्थापना कब हुई थी? सभी लोगों को पता है, देख लो, बोनस मार्क्स आपको दो से तीन बोनस मार्क्स मिल चुके हैं ऑलरेडी। तो यहाँ पे कौन सा आंसर हो जाएगा? क्या वो 1888 है? देखिए यहाँ पे आप ईयर का नेम लिखेंगे, ठीक है। इस क्वेश्चन में आप ईयर का जो ईयर है वो लिखेंगे कमेंट सेक्शन में, ए बी सी डी नहीं लिखेंगे, क्या लिखेंगे? ईयर लिखेंगे, मद्रास वाला। तो ईयर लिख के बताएंगे सभी लोग। हाँ, अब आया ना कुछ मजा। तो ये क्या है? 1862, बिल्कुल सही जवाब। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये हो गया हमारा 1862, राइट। चलिए अगला सवाल आपका क्या है? वॉच आ गई। ट्वेंटी फोर नंबर जो है who was who was the architect ये थोड़ा सा क्या है? भारी भरकम सवाल है। लेकिन जिसको पता है उसके लिए नहीं मतलब जिन्होंने नहीं पढ़ा है डीप में जाकर के उनके लिए। तो यहाँ पे आर्किटेक्ट का नाम पूछ लिया और मद्रास high court की बात हो रही है। मद्रास high court का जो आर्किटेक्ट है, उनका यहाँ पे नाम पूछा गया है। बहुत अच्छे जवाब आप लोग दे रहे हैं। दिव्या, लाडले, मेहर, सीमा, हर्षल, रवि, रोजी, दीप्ति, आदित्य, सभी लोग बहुत अच्छे से दे रहे हैं जवाब। तो इसका आंसर आप लोग देंगे, कौन है आर्किटेक्ट मद्रास high court के? बड़ा ही शानदार सवाल है आप लोगों के लिए। देखते हैं कि इसका नंबर किसको जाता है, कौन इसका सही जवाब देगा। तो यहाँ पे चार नाम आपको दे रखे हैं, अब ऑप्शंस हैं ए, बी, सी और डी। आप लोग बता दें कि कौन है आर्किटेक्ट मद्रास high court के। नो आइडिया, ओके। रेखा कह रहे हैं ए, ओके। ट्राई करिए, ट्राई करिए, एक बार ट्राई करिए, एक बार में कभी भी हार नहीं माननी। <clears throat> बड़ा मजा आता है ऐसे क्वेश्चंस में, है ना? मजा आता है ना? तो चलो जल्दी जल्दी इसमें जवाब दो, क्या रहेगा, क्या लगता है आपको? देख लो, ट्राई करके देख लो, जैसे नहीं भी आता ना तो इसमें ट्राई करके देख लो, क्या पता आपको मार्क्स मिल ही जाए, है ना? तो आपको क्या लगता है, ए होगा, बी होगा, सी होगा या डी होगा? ए और बी के साथ लोग ज्यादा जा रहे हैं। डी बोला है सरवर जी ने, ओके। सतीश कुमार बी कह रहे हैं, हिमेश जी डी कह रहे हैं। चलिए इसका सही जवाब हम आपको बता देते हैं। मद्रास उच्च न्यायालय के जो वास्तुकार हैं, आर्किटेक्ट हैं, जिन्होंने इतना खूबसूरत high court बनाया है, उसके डिजाइन क्या है, वो कौन है? जे डब्ल्यू ब्रेसिंगटन। तो खुश हो जाओ, जिसने भी सही जवाब दिया उनको प्लस वन मिल गया है, ठीक है। कौन है? जे डब्ल्यू ब्रेसिंगटन। तो ये सही जवाब आपका हो गया है डी, ठीक है। इसी के साथ बढ़ते हैं ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन की तरफ, और वो कौन सा है <clears throat> देखेंगे। The high court has the jurisdiction under article twenty two hundred twenty six. Article दिया हुआ है two twenty six for the enforcement of. ये पूछ रहा है कि उच्च न्यायालय के पास जो ये अनुच्छेद आप देख रहे हैं 226 के तहत निम्नलिखित में प्रवर्तन के लिए अधिकार क्षेत्र है। तो यहाँ पे ना क्या उनके पास में चाइल्ड राइट्स का अधिकार है, या फिर सिविल सिविल राइट्स का है, सैंक्शनिंग राइट्स है, या फिर फंडामेंटल राइट्स है? ए बी सी डी। <laughs> लगता है डी वालों का तुक्का था, पता नहीं, हो भी सकता है और हो सकता है उनको पता भी हो, बट जो भी है मार्क्स तो मिल ही गया उनको, है ना। वही है कि दिवाली तो मन गई यहाँ पर। बिल्कुल सही जवाब आप लोग यहाँ पे देते हुए D is the correct answer, fundamental right हो जाएगा। बहुत अच्छा, मुझे पता था, इस पे तो कॉन्फिडेंस था आप लोग बिल्कुल सही जवाब दोगे। चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ, और आगे का क्वेश्चन हमारा क्या कहता है? हमारा कहता है कि which high court Ladakh is under the jurisdiction. Ladakh का कौन सा उच्च न्यायालय क्षेत्राधिकार में है? तो बताएंगे। यहाँ पे चार ऑप्शंस आपको दे रखे हैं, दिल्ली है, जम्मू एंड कश्मीर, केरला या फिर उत्तर प्रदेश। क्या लगता है? लद्दाख, लद्दाख की बात हो रही है यहाँ पे। फाइल कहाँ चली गई?
<laughs> लद्दाख चली गई क्या? रुकिएगा, इसको फिर से अपलोड कर लेते हैं। ये रही हमारी फाइल और लद्दाख के क्वेश्चन में पहुंच जाते हैं जल्दी से। तो यहाँ पे आप लोग जवाब दे दो, क्या लगता है? वो स्टेट का ही नाम लिख दो, स्टेट का नाम लिख दो, लद्दाख वाला जो है। मेरा भी तो, मेरा तुक्का भी सही नहीं जाता मैम। अच्छा तुक्का भी नहीं लगता, कोई बात नहीं, हम प्रॉपर क्या बोलते अच्छे सही सही जवाब दे देंगे। हम कौन से क्वेश्चन नंबर पे थे? ट्वेंटी फाइव चल रहा था ना, ट्वेंटी फाइव या ट्वेंटी सिक्स। चलिए बढ़ते हैं अपना उस स्टेट का नाम लिख दीजिए, जल्दी जल्दी से लिख दीजिए, ठीक है। तो ये मद्रास हो गया, high court इसकी बात हो गई, फंडामेंटल राइट्स हो गया। हाँ ये आ गया आपका which high court Ladakh is under the jurisdiction, Jammu and Kashmir. बहुत सही जवाब आप लोगों का। तो ये राइट आंसर क्या हो जाएगा? Jammu and Kashmir is the correct answer, ठीक है। चलिए <clears throat> बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है कि the only only union territory which has a high court of its own. थोड़ी देर पहले मैंने ये लाइन बोली थी कि पहला यूनियन टेरिटरी है जिसका खुद का high court है, तो आप देख लो कौन सा है, दमन एंड दीव है, मुंबई है, दिल्ली है या कोलकाता है। तो करेक्ट आंसर आपको क्या लगता है वो बता दो और मार्क्स ले जाओ, जल्दी जल्दी से बता देंगे इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि एकमात्र केंद्र शासित प्रदेश जिसका अपना एक उच्च न्यायालय है। तो कौन बताएगा? बी, बी कौन सा बता रहे हैं? ए दिल्ली, ए भी बताया, दमन एंड दीव, अच्छा दिल्ली भी बता रहे हैं। सी के साथ ज्यादा लोग जा रहे हैं, डी के साथ भी किसी ने बोला है, रूहुल जी डी बोल रहे हैं, नहीं ये नहीं होगा। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? दिल्ली हो जाएगा, ठीक है। अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा था, कब इस्टेब्लिश हुआ था ये, कब इस्टेब्लिश हुआ था? ईयर लिख दो फटाफट से, रिवीजन हो जाएगा आपका फटाफट। दिल्ली का जो इस्टेब्लिश है, स्थापना है, कब हुई थी दिल्ली high court की, उसका ईयर लिख के बताओ मुझे, जल्दी से बता देंगे। <clears throat> याद है किसी को? याद है या कंफ्यूज हो गए? बहुत इजी था, जल्दी से बताएंगे। दिल्ली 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 1966, यस, बहुत मजा आया इसमें, मेरे को बहुत अच्छा लगा। <laughs> आप लोगों ने जब जवाब दिया ना 1966, बड़ा मजा आया। और 1960 वाला भी बता दो, 1960 जो है, अभी नहीं दिल्ली बोला, अच्छा दिल्ली बोला आपने, ओके, तो पूरा लिखना चाहिए, कंफ्यूजन हो जाती है यहाँ पे। हम्म, 66 हो गया करेक्ट आंसर। 1960 की अगर बात करूं तो उसमें कौन सा high court एस्टेब्लिश हुआ था 1960 में? 1960 दिल्ली के छह साल पहले स्थापना किसकी हुई थी? मद्रास? नहीं, मद्रास तो नहीं हुई थी। कौन से हुई थी? जल्दी से बताएंगे, कौन सा high court था वो, कौन से स्टेट का था? मुंबई, गुजरात, गुजरात, बिल्कुल सही हिमेश, सही जवाब आपने दिया। वो था कौन सा? गुजरात high court.
ठीक है, गुजरात high court, हाँ जी बिल्कुल सही जवाब। चलो अभी बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है कि jurisdiction of Lakshadweep comes under, Lakshadweep का क्षेत्राधिकार किसके अंतर्गत आता है? Mumbai high court, Tamil Nadu high court, Kerala high court या वेस्ट बंगाल high court? और ये हमारे आज के सीरीज का लास्ट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए। इसके बाद आप लोग अपने मार्क्स बताने शुरू कर देना मुझे कि आप लोगों ने कितने क्वेश्चंस अटेंड किए और आपके कितने मार्क्स आए हैं। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आप क्या देना चाहेंगे? ए के साथ जाएंगे, बी के साथ जाएंगे, सी के या डी के साथ जाएंगे? हम्म, मद्रास, अ, 1962 नहीं 1862, इसको और कर लो, 19 से 18 कर लो, फिर वो सही हो जाएगा सीमा जी, है ना। ओके, गुजरात तो आप लोगों ने अच्छा जवाब दिया था, गुजरात वाला। ए के साथ जा रहे हैं सब लोग, है ना। लक्षद्वीप की यहाँ पे बात हो रही है, आइलैंड है, ठीक है, इसकी बात हो रही है, इसका, इसके ऊपर कौन सा high court का अधिकार है? क्या वो तमिल है, मुंबई है या वेस्ट बंगाल है या केरला है? ए, ए भी मेरे पास आए हैं, डी के साथ भी लोग जा रहे हैं, वेस्ट बंगाल के साथ भी जा रहे हैं, ओके, केरला भी कहा है। क्या लगता है सही जवाब आपको? सही जवाब आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, जल्दी से बता दीजिए। लास्ट फाइव सेकेंड्स और मैं आपको देती हूँ और फिर करेक्ट आंसर आपको बता दूंगी। और ये आखिरी सवाल है आज के इस सीरीज का, तो बहुत ध्यान से जवाब दीजिए इसका। और लास्ट जो क्वेश्चन है कि तमिलनाडु होगा या फिर केरला होगा, जल्दी से बताएंगे। केरला होगा, तमिलनाडु होगा, वेस्ट बंगाल होगा। मुंबई तो हटा दो, मुंबई नहीं है, ठीक है। मुंबई के आपको ऑलरेडी पता है, मैंने आपको बताया भी है कौन कौन सा, अ, स्टेट हमने बात भी की थी, है ना। तो ऑब्वियसली मुंबई तो होगा नहीं। जल्दी से बताएंगे, सी डी सी डी, सभी लोग कंफ्यूज होके रखे हैं। रुको मैं आपको इसमें फिफ्टी फिफ्टी वाली लाइफ लाइन भी दे देती हूँ। ये लो, ये भी हटा दिया मैंने, ये भी हटा दिया। अभी बी और सी में से बताओ। हम्म, सबका सी आना शुरू हो गया, बहुत बढ़िया, Kerala is the correct answer. तो ये है कौन सा, लक्षद्वीप पर, अ, जिस, अ, high court का अधिकार है वो कौन सा है, केरला है, ठीक है। और आपको पता है ना केरला कहाँ आता है, ये इंडिया का मैप है और ये यहाँ पे इतना सा लीफ जैसा केरला है, मैंने आपको बहुत बार बताया ये, है ना। फ्लावर की जो पत्ती होती है उसकी तरह होता है और यहीं पे इसी का अधिकार, इतने छोटा सा जो केरला दिख रहा है ना, यही अधिकार जमा के बैठा है किसके ऊपर, लक्षद्वीप के ऊपर। तो ये था हमारे आज के सीरीज का लास्ट क्वेश्चन। तो इसी के साथ में देखिए धनतेरस आपकी सेलिब्रेट हो चुकी है, जीके और current affairs के साथ high court में घूम चुके हैं हम, पूरे स्टेट्स कवर कर चुके हैं, ठीक है, और बड़ा मजा आया है। अब मैं वेट कर रही हूँ आप लोगों के स्कोर का। Let's see किस, किसने कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए और कितना सही जवाब आप लोगों ने दिया है। जब मैप में देखते हैं तब दोनों एक <laughs> जगह दिखता है। मैं आपको मैप ज़रूर क्लियर करवाऊंगी। और आपने प्रीवियस क्लासेस में देखा होगा मैप के साथ जब मैं कोई भी, अ, स्टेट लेकर आती हूँ तो आपको मैं वहीं पे लर्न करवा देती हूँ, है ना। अगर आपने वो क्लासेस नहीं देखी है तो जल्दी से जा कर के देख लीजिएगा, ठीक है। यहाँ शुरू करते हैं हम। रूहुल जी के आए हैं, टेन। अच्छा टेन उन्होंने अटेम्प्ट किए, टेन से कैसे आप मार्किंग दे रहे हो? टोटल क्वेश्चंस ट्वेंटी एट थे। अनअकैडमी पे क्लासेस लगेंगी आफ्टर फिफ्टीन, फिफ्टीन से शुरू होगा वापस बैच। uh, कल आपकी क्लास रहेगी, उसके बाद में आपकी दिवाली हॉलीडेज हो जाएंगे दो दिन की, उसके बाद में फिर हम ज्वाइन करेंगे जिसमें हम DJS का जो बैच है वो भी शुरू करने वाले हैं। Divya Soni twenty four, very good score, बहुत अच्छा स्कोर है आपका। मोनिका जी ट्वेंटी फोर, बहुत अच्छा। गुंजन कुमार, अच्छा आपने टेन ही क्वेश्चन अटेम्प्ट किए होंगे, ओके, उसमें से आपके फोर आए हैं, ठीक है। जीनत इलेवन, ओके, रवि कुमार नाइनटीन। हम्म हम्म हम्म। तो देखिए इससे पता चल रहा है ना आपका खुद का एनालिसिस हो रहा है, खुद ही खुद का एनालिसिस करोगे ना तो बहुत अच्छे तरह से वो क्या है वर्क करेगा आपके ऊपर, ठीक है। सर्वर ट्वेंटी फाइव, बहुत अच्छा स्कोर, क्या बात है, बहुत शानदार। Deepti, I am not note down, I am not note down, आप नोट कर रहे हो? अच्छा नोट नहीं किया आपने, okay okay. Aditya twenty five, okay okay okay. Daily class लिया करेंगे? हाँ बिल्कुल डेली क्लास लिया करेंगे, आ, बिल्कुल डेली रहती है हमारी क्लासेस, और जब नहीं रहेगी तो आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा टेलीग्राम के थ्रू, है ना, क्योंकि स्पेशल क्लासेस भी रहती हैं, प्लस क्लासेस भी रहती हैं, वो सब स्टार्ट हो जाएगा। एक पूरा प्रॉपर बैच, उसका वीडियो एक बना के आपको बता दीजिए दिया जाएगा, इन्फॉर्मेशन सारी दे दी जाएगी। ट्वेंटी एट हिमेश ने किए हैं अटैम्प्ट, ट्वेंटी फोर ट्वेंटी राइट, अच्छा ओके वेरी गुड, चलो अच्छा है। जिसका भी स्कोर अभी <clears throat> कल की क्लास के बाद में अगर आज आपने ये प्रैक्टिस सेशन दिया है और फिर भी जिसके भी स्कोर जो है सेवनटीन प्लस आ रहे हैं तो वो बहुत अच्छे से पढ़ रहे हैं। पढ़ तो जिनके कम आए उनका भी, वो भी अच्छे से पढ़ रहे हैं, लेकिन उन्होंने क्या किया है, कल वाले क्लास में ज़्यादा ध्यान दिया है जिसके ज़्यादा नंबर आए हैं। बट कोई नहीं, हम इसी तरह की प्रैक्टिस सेशन करते रहेंगे, कॉन्फिडेंस भी बिल्डअप होगा। जो गलत आंसर है, सबसे अच्छी बात क्या होगी, हम हमारे पास जो गलत इन्फॉर्मेशन है, हमें लगता है कि ये सही है लेकिन वो सही नहीं है, तो उसका सही आंसर हमें ज़रूर पता चल रहा है। हो रही है ना, एक प्लस पॉइंट है ना ये आप लोगों के लिए। तो बहुत अच्छे से आपने ये जो प्रैक्टिस सेशन है आपने दिया, और इसी के साथ में आप सभी लोगों को हैप्पी दिवाली एडवांस में। कल भी आऊँगी, कल भी विश करूँगी, बहुत सारा विश करूँगी, अच्छे से ध्यान से और पटाखे वटाखे अच्छे से छोड़ना, ठीक है। ज़्यादा पॉल्यूशन वैसे भी बहुत ज़्यादा फैल रहा है तो एक लिमिट में रहकर और मज़े से खूब मज़े करना, एंजॉय करना। धनतेरस के भी आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। इसी के साथ कल मिलेंगे, इसी तरह पढ़ते रहिए। And thank you so very much. आप लोग इतने अच्छे से मेहनत से आप लोग पढ़ाई करते हैं, मुझे बड़ा मज़ा आता है। तो क्लास में ना एंजॉय करते हैं, यहाँ से पॉजिटिव वाइब मिलती है मुझे और मैं यहाँ से भी पॉजिटिविटी आपको पास कर देती हूँ। ओके चलिए, तो इसी के साथ कल मिलेंगे। Thank you very much and take care.